एपिकुरुस प्राचीन यूनान के दार्शनिक थे। ये आनंदवाद के संस्थापक थे। उन्होंने कुछ 300 के करीब पृष्ठ लिखे होंगे, जिनमें कुछ पत्र ही बचे हुए हैं। आइए जानते हैं उनके कुछ एपिकुरुस के अनमोल विचार। जो आपके पास नहीं है उसकी इच्छा करके जो आपके पास है उसे बर्बाद मत करो। याद रखें कि अब जो आपके पास है वह उन चीजों में से एक है जिनकी आपको केवल आशा थी। मृत्यु हमें चिंतित नहीं करती, क्योंकि जब तक हम जीवित हैं तब तक इसका अस्तित्व नहीं है, और जब यह आती है तब हमारे होने का कोई अर्थ नहीं रहता है। ऐसे तत्वज्ञान का कोई मतलब नहीं है जो दूसरों के दुख को कम करने में असमर्थ है। युवाओं को ज्ञान पाने के लिए कभी भी धीमा नहीं होना चाहिए और बूढ़ा हो जाने पर बिना थके ज्ञान की तलाश करते रहना चाहिए। आत्मा के दृढ़ता के लिए कोई भी आयु बहुत जल्दी या बहुत देर से नहीं होती है। समस्या जितनी बड़ी होगी उसे हल करने का स्वाद भी उतना ही मीठा होगा। परेशानी से भरे एक सुनहरे पलंग और एक संपन्न मेज के बजाय यह आपके लिए बेहतर है कि आप एक चटाई पर लेटे हुए भय से मुक्त रहें। तूफान का सामना करने के बाद ही कोई अच्छा कप्तान बन सकता है। यानी अपने काम में आगे बढ़ने के लिए समस्याओं का सामना करना सबसे महत्वपूर्ण है। बिना समझदारी और न्यायपूर्ण जीवन जीते हुए एक सुखद जीवन जीना असंभव है, और एक सुखद जीवन जीने के बिना समझदारी और न्यायपूर्ण जीवन असंभव है। कानून एक ऐसी प्रणाली है जिसमें आप किसी को पीड़ा नहीं पहुंचाते हैं और न ही आप किसी को पीड़ा पहुंचाने की अनुमति देते हैं। एक अच्छा जीवन जीना या अच्छे तरीके से मरना दोनों एक समान कला है। उन चीजों के लिए भगवान से प्रार्थना करना निरर्थक है जिसे आप खुद प्राप्त करने के लिए पात्र हैं।
उस व्यक्ति के लिए कुछ भी बहुत ज्यादा नहीं है जिसके लिए ज्यादा का अर्थ ही कम है। उसी समय आप अपने साथ समय बिताना चाहते हैं जब आपको कई लोगों के साथ रहने के लिए कहा जाता है। यह जरूरी नहीं कि दोस्त मदद के लिए आगे आएं, बल्कि यह विश्वास होना जरूरी है कि जब भी जरूरत होगी मेरे दोस्त मदद के लिए आगे आएंगे। एक व्यक्ति जो कुछ चीजों से संतुष्ट नहीं होता है वह जीवन में कभी भी।